Pressure Diagram एक simple concept है जिससे हम लोग ये पता कर सकते हैं कि अगर एक tank में हमारे पास दो या तीन अलग-अलग तरह के liquids है जिसे example नीचे की तरफ है पानी, water उसके उपर float कर रहा है oil और अगर water और oil उन दोनों की वज़े से पहले तो bottom of the tank पे कितना force act कर रहा है और एक vertical side पे याने उस सबसे simple concept है pressure diagram का वहाँ पे हम लोग easily calculate कर सकते हैं कि इन दोनों liquid की वज़े से कितना force और किदर पे वो force act कर रहा है और इसको अगर आपको detail में सीखना है तो link हम लोग description में दे देते वहाँ पे आप ये वीडियो को देख सकते हैं